हेलो फ्रेंड्स, हमारी बॉडी को विटामिन्स के जैसे ही कुछ मिनरल्स की भी ज़रूरत रहती है बॉडी फंक्शंस को सही से चलाने के लिए। और जब इनमें से ही किसी मिनरल की कमी हो जाती है तो बॉडी के कुछ स्पेसिफिक जो फंक्शंस हैं वो डिस्टर्ब होने लगते हैं। इन्हीं में से एक इंपॉर्टेंट मिनरल की आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं और वो मिनरल है Magnesium. हमारी बॉडी के इम्पॉर्टेंट ऑर्गन्स ख़ास तौर से आपके heart, muscles, bones, kidney, teeth, इनको जो है Magnesium की ज़रूरत रहती है। तो ये जो है बॉडी की बहुत सी फिज़िकल और केमिकल प्रोसेस के लिए बहुत असेंशियल रहता है, क्योंकि इन्हीं सब प्रोसेस से मिली एनर्जी को जो है आपकी बॉडी यूज़ करती है डिफरेंट फंक्शंस के लिए। तो अगर जो है आपकी बॉडी में इस मिनरल की कमी हो जाती है तो आ, कुछ जो है डेफिशिएंसी सिम्टम्स अराइज होते हैं। इसी के बारे में आज हमने यहाँ पर बात करनी है। और जो अगर हम मेडिकल टर्म्स में बात करें, इसको जो है हाइपोमैग्नीशिया कहा जाता है। तो क्या सिम्टम अराइज होंगे अगर आपकी बॉडी में Magnesium की कमी हो जाए, सबसे पहले यही जानते हैं। तो अगर जो है Magnesium डेफिशिएंसी की प्रॉब्लम स्टार्ट होती है आपकी बॉडी में तो आपको जो सिम्टम जो देखने में आते हैं उनमें मेनली जो है आपके मसल्स में आपको ट्रेमर और क्रैम्प्स जो हैं फील होंगे। इसके अलावा नर्वस डिसफंक्शन जैसे कि जो है लैक ऑफ इमोशन, डिलीरियम की प्रॉब्लम, या फिर जो है लोग इसमें अक्सर इसकी कमी की वजह से अगर सिचुएशन ज़्यादा बढ़ जाती है तो कोमा में भी चले जाते हैं। इसके अलावा आपकी बोन्स में वीकनेस आने के कारण से ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या जो है इसमें देखने में आती है। बहुत एंग्जाइटी इसमें रहेगी, आपका बीपी बढ़ जाएगा, फटीग महसूस होती है, ज़्यादा अच्छे से आपको इसमें नींद नहीं आएगी, माइग्रेन की प्रॉब्लम हो सकती है और जो है हार्ट बीट इसमें जो है काफ़ी इरेगुलर रहती है। तो ये कुछ सिम्टम है जो Magnesium की डेफिशिएंसी की वजह से देखने में आते हैं। तो ये सिम्टम्स के अलावा अगर आप कॉज की तरफ ध्यान देंगे, वो भी एक इसका इम्पॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि जब तक आपको कारण ही पता नहीं लगेगा आप उसका निवारण नहीं कर पाएंगे। तो जो लोग ज़्यादा अल्कोहल का यूज़ करते हैं उनको जो है Magnesium डेफिशिएंसी की प्रॉब्लम जो है देखने में आती है। इसके अलावा जो लोग को बर्न की सिचुएशन हो जाए कि बॉडी का जो है कुछ पार्ट जिन लोगों का जैसे जल जाता है किसी भी एक्सीडेंटल प्रॉब्लम्स के कारण से, तो वहाँ पर भी Magnesium की डेफिशिएंसी हो सकती है। बहुत ज़्यादा समय तक अगर किसी को डायरिया चल रहा है या फिर एक्सेसिव यूरिनेशन के कारण से भी Magnesium की डेफिशिएंसी हो सकती है।
इसके अलावा जो है, अगर आपकी बॉडी में एल्डोस्टेरोन जो है उसका लेवल बढ़ जाए या फिर जो है किसी किडनी डिसऑर्डर के कारण से भी जो है Magnesium की कमी देखी जाती है। इसके अलावा कोई माल अब्जॉर्प्शन की प्रॉब्लम हो अगर जो है, जैसे कि सीलियक डिजीज़ या आईबीएस में ऐसा देखने में आता है। पेनक्रेटाइटिस की अगर प्रॉब्लम है, वहाँ पर भी शरीर में Magnesium की डेफिशिएंसी हो जाती है और बहुत ज़्यादा जिन लोगों को स्वेटिंग होती है तो ये एक्सेस स्वेटिंग के कारण से भी Magnesium की डेफिशिएंसी हो सकती है। तो ये कुछ कारण हुए और जो है जब आपकी बॉडी में एक लेवल पे Magnesium की डेफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा अगर हो जाती है तो कुछ कॉम्प्लिकेशन भी इसमें हो सकती हैं और जो काफ़ी जो है सीवियर भी रहते हैं, जैसे कि इसमें कार्डियक अरेस्ट की संभावना बढ़ जाती है, रेस्पिरेटरी अरेस्ट हो सकता है कि आपको सांस लेने में तकलीफ़ हो और जो है अगर ये प्रॉब्लम का जो है सीवियरिटी लेवल बढ़ता है तो इवन जो है इसमें डेथ भी देखने में आती है। तो इन कॉम्प्लिकेशन से, सिम्टम से बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं उसके बारे में थोड़ा जानते हैं। तो फ्रेंड्स, जो Magnesium का नॉर्मल रेंज रहता है आपकी बॉडी में जो होना चाहिए वो है point six five to one point zero five millimoles per litre जो है, और अगर इस रेंज से जो है आपकी बॉडी में Magnesium कम होगा तो वो सारे सिम्टम देखने में आएंगे जिनकी हमने अभी बात की। तो इस कमी को पूरा करने के लिए प्लांट और एनिमल फूड दोनों में ही जो है Magnesium सोर्स पाया जाता है। और जो अगर हम इसके रिचेस्ट सोर्स की बात करें तो मेनली जो है डिफरेंट टाइप के सीड्स और नट्स में जो है Magnesium काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। सीड्स आप समझ सकते हैं जैसे कि peanuts, sunflower seeds, pumpkin seeds, इस तरीके के जो सीड्स रहते हैं, और नट्स, आलमंड्स, कैशूज़, पिस्तास का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने डाइट में देखें तो होल ग्रेन का आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। बीन्स इसमें काफ़ी अच्छे रहते हैं। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का जो है आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट आपके डाइट में जो है चीज़ों को आपने ऐड ज़रूर करना चाहिए ताकि आप जो हैं अपने बॉडी में Magnesium की कमी होने से बचें। और अगर हम कुछ स्पेशल चीज़ों की यहाँ पर बात करते हैं तो जैसे कि आप अगर 100 ग्राम्स ऑफ आलमंड्स की बात करें तो उसमें 279 mg Magnesium पाया जाता है। पंपकिन सीड्स में 550 mg पाया जाता है Magnesium. डार्क चॉकलेट्स अगर इस्तेमाल करते हैं टू टू ट्वेंटी एट एम जी जो है इसके अंदर Magnesium रहता है। पीनट्स में 176 mg रहता है। पॉपकॉर्न्स में 144 mg जो है Magnesium पाया जाता है।
इसके अलावा अगर अदर सोर्स हम देखें तो अदर सोर्स में आप फ्लैक्स सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, चिया सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। सनफ्लावर सीड इसमें जो है काफ़ी अच्छा रहता है। आप जो है कॉफ़ी का इस्तेमाल करें, कैश्यूज़ का इस्तेमाल करें, हेज़ल नट जो है Magnesium की कमी को पूरा करने के लिए बहुत अच्छे रहते हैं और आप ओट्स का इस्तेमाल जो है अपनी डाइट में कर सकते हैं। तो ये सारे जो हैं फूड आइटम्स को जो है ध्यान में रखते हुए, इनकी वैल्यूज़ को ध्यान में रखते हुए आप अपना बॉडी में Magnesium डेफिशिएंसी की प्रॉब्लम आने से खुद को बचा सकते हैं और वो सारे सिम्टम्स से दूर रह सकते हैं जो आपकी लाइफ के लिए जो है नुकसानदायक हो सकते हैं और आपके हेल्थ को भी जो है ख़राब कर रहे हैं इसमें। तो आप ये सब जो है टिप्स को फॉलो करके जो है एक हेल्दी लाइफ जिएँ। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.